Hello everyone, welcome to Simplicrack. इस वीडियो में हम बात करेंगे SSC CGL 2022 के लिए पोस्ट प्रेफरेंस के बारे में। देखो, ऑब्वियस सी बात है, पोस्ट प्रेफरेंस एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिसीजन है और आप सब लोग इसको बहुत ही अच्छे से एनालाइज करके देना। इस वीडियो में मैं आपको जो कुछ भी बताऊंगा वो मेरा अपना ओपिनियन है, आप इसको सुनो, लेकिन आपका जो भी डिसीजन है पोस्ट प्रेफरेंस को लेके वो आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से लेना, क्योंकि बहुत ही सब्जेक्टिव डिसीजन है ये। तो आपको अपनी नीड और अपनी रिक्वायरमेंट को ज़रूर सोचना है किसी भी पोस्ट प्रेफरेंस को ऑप्ट करने से पहले। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, टेस्टबुक की वेबसाइट पे अभी एक सेल चल रही है जहां पे उनका ईयरली पास दो साल की वैलिडिटी के साथ मिल रहा है। यहाँ पे दो प्रोडक्ट्स हैं, एक टेस्टबुक का पास है और दूसरा टेस्टबुक पास प्रो है। अगर आपको previous year papers as a mock लगाने हैं तो आपको टेस्टबुक पास प्रो लेना चाहिए फोर फोर्टी नाइन रुपीज़ का, और अगर आपको प्रीवियस ईयर पेपर्स के मॉक की रिक्वायरमेंट नहीं है तो आप टू ट्वेंटी फोर रुपीज़ वाला टेस्टबुक पास ले सकते हो। अगर आप मेरा कोड आलोक यूज़ करते हैं तो आपको एक्स्ट्रा टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से इसे परचेज कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज़, आपको अपने रैंक के एनालिसिस के बेसिस पे पोस्ट प्रेफरेंस नहीं फिल करना। आपको पोस्ट प्रेफरेंस फिल करनी है जो बेस्ट पॉसिबल प्रेफरेंस है आपके अकॉर्डिंग, उसके अकॉर्डिंग आपको सारे पोस्ट प्रेफर करने हैं, सारे पोस्ट को फिल करना है। सीपीटी की कट ऑफ अभी एसएससी ने डिक्लेयर नहीं की है और यकीन मानो सीपीटी के क्राइटेरिया की वजह से एटलीस्ट फाइव टू सिक्स marks का डिफरेंस आने वाला है। और ये फाइव टू सिक्स मार्क्स के डिफरेंस का मतलब है एटलीस्ट 600 से 1000 कैंडिडेट्स, डिपेंडिंग अपॉन कि आप कहाँ लाई करते हो अपने मार्क्स के अकॉर्डिंग। तो आप खुद समझो कि जब यहाँ पे पाँच से छः मार्क्स से इतने का डिफरेंस आ रहा है तो आप कैसे प्रेडिक्ट कर लोगे कि आपकी रैंक क्या होने वाली है और आपको कौन सी जॉब मिलेगी। हाँ, ये ज़रूर है कि रैंक की वजह से आप कुछ बेसिक चीज़ें एनालाइज कर सकते हो, जैसे कि अगर आप फोर्टी सिक्स हंड्रेड ग्रेड पे के लिए एलिजिबल हो तो आप टीए या ऑडिटर चूज़ कर सकते हो अपने होम स्टेट के लिए, या आपको टीए और ऑडिटर लास्ट रैंक पे मिल रही है तो आप पीए और एसए को चूज़ कर सकते हो अपने होम स्टेट के लिए अगर आपकी चॉइस है तो। लेकिन इससे ज़्यादा एनालिसिस पॉसिबल नहीं है। आपको जो बेस्ट पोस्ट प्रेफरेंस है अपना, आप उसके अकॉर्डिंग ही फॉर्म को फिल करना। दूसरा जो पॉइंट है मेडिकल का, तो इसमें एक सबसे बड़ा इशू आता है Colour Blindness का। Colour Blindness के लिए एक वीडियो हमने डाली है, उस वीडियो को आप देखो। अगर आपको उसमें थोड़ी भी प्रॉब्लम लगती है तो आप एक बार अपना चेकअप जरूर कराना और उसके बाद ही आप फॉर्म फिल करना, बाद में कुछ भी नहीं हो सकता है, ये बात ध्यान देने की है। अब बात करते हैं होम स्टेट के क्राइटेरिया के लिए। इसमें काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन है एस्पिरेंट्स को, तो मैं आपको क्लियरली बता देता हूँ अपना ओपिनियन। अगर आप पे फैमिली डिपेंडेंट है, मतलब फैमिली को आपकी रिक्वायरमेंट रहती है हर टाइम, तो आपके लिए कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। होम स्टेट को आप फर्स्ट प्रायोरिटी में डालो, क्योंकि आप कहीं भी और पोस्टेड हो, दूर पोस्टेड हो, तो आप बार-बार फैमिली को नहीं टाइम दे सकते, आप बार-बार फैमिली के लिए नहीं जा सकते। तो उस केस में आपको होम स्टेट को फर्स्ट प्रायोरिटी रखनी चाहिए।
दूसरा केस, अगर सिमिलर लेवल ऑफ जॉब्स हैं, मतलब अगर आपको डिसाइड ये करना है कि सीएसएस या डीए में डिसाइड करना है, तो आप वो पोस्ट डिसाइड करो जिसमें आपको होम स्टेट मिले। मतलब अगर आपकी दिल्ली होम पोस्टिंग है तो आप सीएसएस ले लो, अगर आपका बिहार होम स्टेट है तो आप डीए ले लो। इसी तरह अगर आपको जीएसटी और आईटीआई में डिसाइड करना है तो देखो, अगर आपको जीएसटी होम स्टेट में मिल रहा है तो आप जीएसटी ऑप्ट करना, अगर आपको आईटीआई होम स्टेट में मिल रहा है तो आप आईटीआई ऑप्ट करना। अब यहाँ पे मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ बताता हूँ। देखो, जो बंदा जीएसटी और आईटीआई में काम करना चाहता है वो बंदा कभी भी सीएसएस और डीए में खुश नहीं रह सकता, क्योंकि सीएसएस और डीए में कंप्लीटली क्लरिकल प्रोफाइल है, आपको फाइल की नोटिंग ड्राफ्टिंग करनी होती है और वो आपको ज़िंदगी भर करनी पड़ेगी। तो अगर आप ऐसे इंसान हो जिसको income tax inspector, GST inspector की जॉब अच्छी लगती है और उसका जो जॉब प्रोफाइल है, आप यूट्यूब देखोगे, बहुत सारे वीडियोस को देखो, आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरह का काम होता है। आप अगर किसी को जानते हो, आप उनसे बात कर लो, आपको समझ में आ जाएगा किस तरह का काम होता है। तो आप इसके अकॉर्डिंग आप डिसाइड कर सकते हो कि आपको जीएसटी और आईटीआई ऑप्ट करना चाहिए या नहीं। और अगर आपका इंक्लिनेशन इस तरह की जॉब्स में, मतलब एग्जीक्यूटिव जॉब्स में जहाँ पे आपको थोड़ी बहुत पावर मिलती है, उसमें आपको काम करने का मन है, तो आप कभी भी सीएसएस और डीए में खुश नहीं रहोगे। और सिमिलरली अगर कोई ऐसा बंदा है जिसको ज़िंदगी भर नोटिंग ड्राफ्टिंग करनी है, फाइल का काम करना है, लोड नहीं लेना ज़्यादा, आपको काम का ज़्यादा डाइवर्स चीज़ें नहीं करनी, एक बार अगर आपने काम सीख लिया तो आप वैसा ही काम लगभग पूरी ज़िंदगी करोगे। तो आपको सीएसएस और डीए में ऑप्ट करना चाहिए, आपको सीएसएस और डीए, और उसमें आपको जीएसटी और आईटीआई को प्रेफर नहीं करना चाहिए। यही एक सबसे बड़ी गलती है जो सारे लोग करते हैं, बहुत सारे लोग करते हैं, और उसके बाद वो लोग ऑप्ट करते रहते हैं अलग-अलग जॉब्स, अलग-अलग, अ, डिपार्टमेंट्स, और फिर भी उन्हें खुशी नहीं मिलती। तो आप जॉब प्रेफरेंस बढ़ने से पहले एक बार इन दोनों प्रोफाइल्स की, मतलब दोनों तरह की प्रोफाइल्स की, जीएसटी और आईटीआई की, सीएसएस और डीए की, या कोई भी अदर डिपार्टमेंट की, आप कैसा काम करने वाले हो ना, उसको ज़रूर चेक करो। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे एक क्राइटेरिया रखा है कि नेचर ऑफ जॉब, आपका काम कैसा है, उससे भी आपको काफ़ी सेटिस्फैक्शन मिलती है। तो आप देखो, अगर आप खुश हो किसी भी काम में तो आप उस तरह के जॉब प्रोफाइल को चूज़ करो रादर देन होम स्टेट या और किसी चीज़ को सोचने के बारे में। उसके बाद बात आती है सैलरी की। देखो, बहुत सारे लोग कहते हैं कि आप 4600 ग्रेड पे छोड़ के आप टीए बन जाओ, पीए बन जाओ होम स्टेट में। देखो, मैंने आपको फिर से कह दिया, अगर आपके लिए आप पे फैमिली डिपेंडेंट है तो फिर ये ज़रूर आपको करना चाहिए, लेकिन अगर आप पे फैमिली डिपेंडेंट नहीं है तो आप सोचो 4600 ग्रेड पे और टीए की ग्रेड पे में अप्रॉक्सीमेटली जो ओवरऑल सैलरी है उसमें 35,000 का डिफरेंस होता है, और ये 35,000 का डिफरेंस आप ज़िंदगी भर क्रॉस नहीं कर सकते। टीए से कुछ भी करके आप 4600 ग्रेड पे वाली सैलरी तक नहीं पहुंच सकते, आपका पूरा करियर निकल जाएगा। तो ये जो डिसीजन है आपको सैलरी के बेसिस पे भी लेना है, नेचर ऑफ जॉब के बेसिस पे भी लेना है और होम स्टेट के बेसिस पे भी लेना है।
अब बात करते हैं PASA versus TA versus UDC। तो देखो, अगर आपका स्कोर 285 से ऊपर है तो आप आराम से PASA को फिल कर सकते हो। PASA आपको होम स्टेट मिल जाएगा अगर आपको होम स्टेट की प्रॉब्लम है तो, मतलब अगर आपको होम स्टेट चाहिए एट एनी कॉस्ट। वरना PASA का जो वर्क प्रोफाइल है ये पब्लिक डीलिंग का वर्क प्रोफाइल है, इसमें जब आप वर्किंग आवर्स में हैं तो आपको पढ़ने का टाइम नहीं मिलेगा। वहीं पे TA में एक अच्छा डिपार्टमेंट मिलेगा, आप डिपार्टमेंट के अंदर भी वर्किंग आवर्स में अगर वर्कलोड उतना नहीं है तो आप पढ़ाई कर सकते हो, इतनी टेंशन नहीं होती। और UDC भी अच्छा वर्क प्रोफाइल है। PASA आप तभी लेना जब आपको होम स्टेट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपके स्कोर 285 प्लस से ऊपर है। देखो PASA में अप्रॉक्सीमेटली 19,600 वैकेंसीज़ हैं और ये 19,600 वैकेंसीज़ आप मान के चलो इसमें से 40% वैकेंसीज़ ही नॉर्थ इंडिया में होगी, बाकी सारी वैकेंसीज़ आपको साउथ इंडिया में मिलने वाली है। तो आप ये जो क्राइटेरिया है ना इसको ध्यान में रखना और इसके हिसाब से भी आप PSA fill करना। PSA में जो पोस्टिंग होती है वो रूरल एरियाज़ में भी होती है, तो वो आप, वो भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि अगर आपने PASA बस ये देख के कि 19,600 वैकेंसीज हैं फिल कर दी तो आप इतने रूरल एरियाज़ में पोस्ट हो गए, मतलब पोस्ट ऑफिस हर जगह है, आप ऐसा समझो, तो जहाँ भी आप पोस्ट हो गए बहुत मुश्किल होगा वहाँ पे लाइफ, ऐसा जनरली आपको बहुत सारी चीज़ें प्रॉब्लम आएगी। तो आप ये चीज़ का ध्यान रखो कि अगर आपका स्कोर थोड़ा हाई है तभी आप PASA fill करो, वरना TA और UDC आपके लिए ज़्यादा बेटर ऑप्शन है। अब आप यहाँ देख सकते हैं मैंने आपको एक PDF दे दी है। इस PDF में मैंने क्या टोटल पोस्ट हैं, UR category की पोस्ट कितनी है, OBC की कितनी है, बाकी आपको एक डमी सा प्रेफरेंस दे दिया मैंने कि आपकी प्रेफरेंस क्या होनी चाहिए, इसको आप एज अ रेफरेंस यूज़ कर सकते हो। बाकी ऑब्वियसली आपकी रिक्वायरमेंट, आपकी नीड के हिसाब से आप पोस्ट को फिल करोगे तो वो आप देख लेना। अब मैं इस PDF से आपको ब्रीफली कुछ पॉइंट्स बता देता हूँ। जैसे अगर आपको दिल्ली पोस्टिंग चाहिए तो ऑब्वियस सी बात है कि आप CSS fill करोगे। MEA को फिल करते हैं लोग ये सोच के कि इसमें आपको पैसा ज़्यादा मिलेगा, लेकिन आप ये समझो एक चीज़ होती है परचेजिंग पावर पेरिटी। देखो पैसा यहाँ पे ज़्यादा मिलता है लेकिन वो पैसा आपको फॉरेन के हिसाब से ज़्यादा मिलता है, फिर आपके खर्चे भी उतने ही ज़्यादा होते हैं, तो कुल मिला के आप इतना ज़्यादा पैसा नहीं बचा पाते। और अगर आपको फॉरेन पोस्टिंग मिल रही है तो आप ये भी सोचो कि आप घर से बहुत ज़्यादा दूर हो जाते हो, तो आप में से हर किसी के लिए MEA अच्छी पोस्ट नहीं है। आप एक बार इस पोस्ट के बारे में सोच समझ के ही डिसीजन लेना और तभी इसको प्रेफरेंस में भरना। अब आप यहाँ देख सकते हैं कुछ पोस्ट को मैंने ग्रीन में हाईलाइट करके रखा हुआ है। इसमें ED की जो पोस्ट है वो बहुत ही पावरफुल पोस्ट है, अभी SSC की सबसे पावरफुल पोस्ट है ये, लेकिन इसमें वर्कलोड बहुत ज़्यादा होता है, तो आप इसको सोच समझ के ऑप्ट करना। उसके बाद आप ये देखो GST and central excise को मैंने नंबर 1 पे रखा है, तो मेरे हिसाब से अभी SSC में GST and central excise best post है। इसका रीज़न है कि अगर आपको पोस्टिंग चाहिए, मतलब अगर आपको काम करना है तो आप वैसी पोस्टिंग्स ले सकते हो जैसे प्रिवेंटिव है, ऑडिट है, कस्टम्स है।
और अगर आपको काम नहीं करना, अगर आपका सपोज़ करो फैमिली में कुछ इशूज चल रहे हैं या आपको फैमिली को टाइम देना है, तो आप इसमें ब्रेक ले सकते हो, आप ऐसी पोस्टिंग्स ले सकते हो जहां आपको ज़्यादा वर्कलोड नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे आपको चॉइस मिलती है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ कि आपको इसमें वैरायटी बहुत है, जो आपका काम है ना वो अलग-अलग तरह का काम है। पूरे करियर में आपको ऐसी ऐसी चीज़ें करनी मिलेंगी जिससे आप कभी बोर नहीं होगे। तो ये बहुत ही अच्छी पोस्ट है अभी सी एस, अभी एस एस सी में, तो आपको ज़रूर इसको ऑप्ट करना चाहिए अगर आपको ये मिल रहा है तो। उसके बाद ये इंस्पेक्टर ऑफ पोस्ट है, इसको आप छियालीस सौ ग्रेड पे में सबसे लास्ट में रख सकते हो। अब आते हैं बयालीस सौ ग्रेड पे पे। देखो बयालीस सौ ग्रेड पे में दो पोस्ट ऐसी हैं जो बहुत ही अच्छी हैं। देखो अगर आपको डीए होम स्टेट में मिल जाता है तो ये बहुत ही अच्छी जॉब है, one of the best jobs है एसएससी की। अगर आपको ऐसा काम करना है जिस जो पूरी ज़िंदगी ज़्यादा नहीं बदलता तो आप डीए की प्रोफाइल को ऑप्ट कर सकते हो। ये एक्चुअली बहुत अच्छी है, लेकिन बस इसमें कंडीशन ये है कि आपको होम स्टेट मिलना चाहिए। अगर आपको होम स्टेट छोड़ के कुछ भी और मिल रहा है तो ये वर्थ नहीं है, क्योंकि आप ऐसा समझो ये आप स्टेट गवर्नमेंट के ऑफिसेज में काम करते हो और स्टेट गवर्नमेंट के ऑफिसेज में आपके साथ स्टेट के एम्प्लॉयज़ होते हैं, तो अगर आप उस स्टेट के नहीं हो तो बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ नहीं है ये। आपको प्रोबेबली तब ये ऑप्ट नहीं करना चाहिए। ओनली अगर आप श्योर हैं कि आपको होम स्टेट मिलेगा आप तभी इसको ऑप्ट करो। उसके बाद एक पोस्ट है एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट की, ये बयालीस सौ ग्रेड पे है, लेकिन इसमें पाँच से छः सालों में आपका जीएसटी इंस्पेक्टर में प्रमोशन हो जाएगा। तो अगर आपको ये लगता है कि आपको एक्साइज इंस्पेक्टर साउथ में मिल रहा है या आपकी रैंक थोड़ी पीछे है तो आप एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट को सबसे ऊपर डाल दो। तो एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट को ऊपर डालने से क्या होगा, अगर आपको आपके स्टेट में एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट मिल गया तो फिर आप पाँच से छः साल में आपको सैलरी का थोड़ा नुकसान होगा, लेकिन आपको पाँच से छः सालों में जीएसटी इंस्पेक्टर की पोस्ट मिल जाएगी अपने स्टेट में। ओके, अब बात करते हैं चौबीस सौ ग्रेड पे की। देखो चौबीस सौ ग्रेड पे में आपको टी ए सी बी टी को टॉप पे रखना है। उसके बाद आप पी एस ए रख सकते हो, लेकिन ये उसी कंडीशन में रखो जब आपका स्कोर 285 प्लस है और आप ऑलमोस्ट श्योर हो कि आपको होम स्टेट मिल जाएगा पी एस ए में। ठीक है, मतलब इतनी सफिशिएंट आपकी रैंक होनी चाहिए। इसके अलावा अगर ऐसा नहीं है तो पी एस ए आपको सबसे लास्ट में प्रेफर करना है। उसके बाद आप T S assistant T S C B I C को प्रेफर कर सकते हो। काम इसमें कम रहेगा, आपको वर्कलोड कम रहेगा, पढ़ने का टाइम मिलेगा। उसके बाद आप बाकी सारे यू डी सी प्रेफर कर सकते हो। इसमें जो ये सीनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट है डिफेंस स्टेट, और यहाँ पे बी आर ओ है, और ये डिफेंस स्टेट का यू डी सी है, इनको आप नीचे में रखना, जो मैंने आपको यहाँ पे दिखा भी दिया है। तो इसके अकॉर्डिंग आप अपनी पोस्ट प्रेफरेंस को फिल कर सकते हो। ऑल द वेरी बेस्ट मेरी तरफ से आप सभी को आपके फाइनल रिजल्ट के लिए। अगर आपको इस चैनल का कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.